नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हरि ज्ञान ओखाराम में। मित्रों, माताओं, बहनों, आप वीडियो पर नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर करके रखा है तो आपका धन्यवाद। तो आइए, ब्रह्मा जी के कंठ से उत्पन्न होने के कारण देवर्षि नारद को मानस पुत्र माना गया है। एक बार ब्रह्मा जी ने उन्हें सृष्टि के विस्तार की आज्ञा दी तो नारद जी ने उन्हें विषय भोग को भक्ति में सबसे बड़ी बाधा बताते हुए कहा कि भगवान पुरुषोत्तम ही सबसे आदिकारण और विस्तार के बीज है। वे ही अपने भक्तों को शरण देने वाले हैं। ऐसे में भक्तों के आराध्य और प्राप्य उन परमेश्वर श्री कृष्ण को छोड़कर कोई मूर्ख ही होगा जो विनाशकारी विषय में मन लगाएगा। भला अमृत के समान अधिक प्रिय भगवान श्री कृष्ण की सेवा छोड़कर कौन मूढ़ विषय रूपी विष को चखेगा। देवर्षि नारद के द्वारा ऐसा जवाब सुनकर ब्रह्मा जी को बहुत क्रोध आया। उन्होंने जब अपने ही पुत्र को सृष्टि के कार्य से इस तरह विल्क होते देखा तो उन्होंने गुस्से में आकर उन्हें श्राप दे दिया। नारद, तुमने मेरी अवज्ञा की है, इसलिए मेरे श्राप से तुम्हारा सारा ज्ञान नष्ट हो जाएगा और तुम गंधर्व योनि को प्राप्त कर श्रृंगार विलासरत कामिनियों से वशीभूत हो जाओगे। ब्रह्मा जी से श्राप मिलने के बाद दुखी होकर नारद जी ने अपने पिता से कहा कि पिता को चाहिए कि वह अपने कुमारगी पुत्र को श्राप दे या फिर उसका त्याग कर दे, लेकिन आपने पंडित होकर भी अपने तपस्वी पुत्र को श्राप देना उचित समझा। अब आप मुझ पर इतनी कृपा कर दीजिए कि मेरा जन्म जिस जिस योनि में हो उसमें मेरे साथ भगवान की भक्ति हमेशा बनी रहे। देवर्षि नारद ने ब्रह्मा जी से कहा कि आपने मुझ निरपराध के अकारण श्राप दिया है, इसलिए मैं भी आपको श्राप देता हूं कि आपकी तीन कल्पों तक लोक में पूजा नहीं होगी और आपके साथ ही आपके मंत्र, स्तोत्र, कवचन आदि का लोप हो जाएगा।